नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी मस्त होंगे और लगातार चीज़ें सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor PSM PG college, geography department, Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल LearnGeography में। दोस्तों, अभी तक हमने बात की कि सूर्यतप क्या है, सूर्यतप को प्रभावित करने वाले कारक कौन से कौन से होते हैं। आज हम एक नए टॉपिक की शुरुआत करते हैं जिसका नाम है ऊर्जा बजट। जैसा कि हमने कहा है आपसे कि जब भी किसी नए टॉपिक की शुरुआत होती है तो उसे हमें उसके अर्थों को समझ लेना चाहिए। यहाँ पे आपके दो शब्द हैं, पहले नंबर पे है आपका ऊष्मा, दूसरे नंबर पे है बजट। बजट, जैसा कि आज आप जानते हैं कि बजट का मतलब होता है कि आय व्यय का लेखा जोखा। प्रत्येक घर परिवार में भी जो हमारी बुजुर्ग होते हैं, ये जो मुखिया होते हैं, वह आय व्यय का आय व्यय का ब्यौरा रखते हैं कि कितनी हमारी इनकम है और कितना हमें खर्च करना है। उसी प्रकार यहाँ पे लिखा गया है ऊष्मा बजट, मतलब अब हमारी बात होगी कि ऊष्मा कितनी, ऊष्मा की कितनी मात्रा धरातल पर आती है और पृथ्वी इस ऊष्मा का कितना भाग निकाल देती है या खर्च कर देती है। इसी को हम कहते हैं ऊर्जा बजट या ऊर्जा संतुलन, यानी हीट बजट और एनर्जी बैलेंस। चलिए देखते हैं हम आगे। पृथ्वी की क्षैतिज सतह पर पहुंचने वाले सकल सौरिक विकिरण को हम भूमंडलीय विकिरण कहते हैं। ये हम पहले भी देख चुके हैं। और जो सूर्य से निकलने वाली ऊर्जा है वो पृथ्वी तक किन तरंगों के रूप में प्राप्त होती है, तो लघु विकिरण के रूप में पहुंचती है। लघु विकिरण मतलब जो वस्तु जितनी अधिक गर्म, उससे निकलने वाली जो तरंगे होते हैं वह उतनी ही कम वेव लेंथ वाली होती हैं। ठीक है। वायुमंडल से प्रकीर्ण विस्तृत विकिरण को सम्मिलित किया जाता है। किस कौन कौन से? इसके अंतर्गत जो आपका ऊष्मा बजट है उसमें सूर्य से प्राप्त प्रत्यक्ष लघु तरंग विकिरण तथा वायुमंडल से प्रकीर्ण विस्तृत विकिरण को सम्मिलित किया जाता है। ठीक है। इसके बाद आगे है आपका सूर्य से पृथ्वी एवं उसके वायुमंडल की ओर होने वाले विकिरण को प्रवेशी लघु तरंग सौरिक विकिरण कहते हैं। जबकि पृथ्वी से शून्य एवं वायुमंडल में होने वाला विकिरण, पृथ्वी से शून्य एवं वायुमंडल से होने वाला विकिरण को बाहिर बहिर्गामी दीर्घ तरंग पार्थिव विकिरण कहते हैं। अर्थात जो सूर्य से तरंगें आती हैं वह लघु विकिरण के रूप में होती हैं, जो पृथ्वी से परिवर्तित होती हैं वह पार्थिव विकिरण के रूप में होती हैं। ठीक है।
पृथ्वी एवं वायुमंडल का ऊष्मा बजट, जो वायुमंडल तथा पृथ्वी की सतह द्वारा प्राप्त सौर विकिरण एवं पृथ्वी की सतह तथा वायुमंडल द्वारा ऊर्जा के क्षय का विवरण प्रस्तुत करता है, करती है, को पृथ्वी का, पृथ्वी एवं वायुमंडल का ऊर्जा संतुलन या भूमंडलीय विकिरण संतुलन कहा जाता है। यानी कि जो ऊष्मा बजट है या ऊर्जा संतुलन है उसका दूसरा नाम भी है आपका कौन सा है, यह है आपका भूमंडलीय विकिरण संतुलन। ठीक है, आगे हम देखते हैं। जी टी त्रिवार्था के अनुसार ऊष्मा बजट इन्होंने बताया है कि पृथ्वी के वायुमंडल की बाहरी सीमा पर पहुँचने वाले सकल सौर विकिरण को हम 100% के रूप में लिया जाता है। इसे अब हम एक मॉडल के अनुसार समझने की कोशिश करते हैं। इसके लिए हम ऊपर चलते हैं। ये अब हम यहाँ पे देखते हैं, मान लीजिए कि ये आपका वायुमंडल है, ठीक है, ये आपका सूर्य है, ठीक है, और ये आपकी, ये आप, सॉरी एक सेकेंड, एक मिनट मित्रों, हम फिर से बनाने की कोशिश करते हैं। ये आपका वायुमंडल है, ये आपका सूर्य है और ये आपकी पृथ्वी है। इतना आप समझ लीजिए। इसके अलावा ये आपका पूरा का पूरा अंतरिक्ष है, ठीक है। अब जो सूर्य से जो तरंगें चलती हैं वो किस तरंगों के रूप में चलती हैं? लघु तरंगों के रूप में चलती हैं, लघु तरंगों के रूप में चलती हैं। ये वायुमंडल का आपकी ऊपरी सतह है ये वाली, ठीक है। अब आपको पता है कि प्रति वर्ग सेंटीमीटर, अर्थात जो आपका प्रति वर्ग सेंटीमीटर है वहाँ प्रति मिनट दो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है, जिसे हमने आपसे बताया था कि सौरिक स्थिरांक कहते हैं, यानी सोलर कांस्टेंट कहते हैं। यहाँ पे अगर दो प्राप्त हुई है तो इसे हम मान लेते हैं कि सौ इकाई के बराबर, इसे हम सौ इकाई मान लेते हैं, ठीक है। अब ये सौ इकाई वायुमंडल की बाहरी सतह से अब ये पृथ्वी तक आती हैं, तो इनमें क्या परिवर्तन होता है उसे हमें देखना है, ठीक है। तो वायुमंडल में आपको पता है कि वायुमंडल के संगठन में हमने बताया था आपसे कि वायुमंडल का संगठन गैसों, धूल कण और जलवाष्प से मिलकर बना है। यहाँ पे बादल भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो जब ये सौ इकाइयाँ नीचे चलती हैं, वायुमंडल की तरफ चलती हैं या पृथ्वी की सतह की ओर आती हैं, तो इनमें कुछ परिवर्तन होता है। इसमें सबसे परिवर्तन पहले होता है जो 35 प्रतिशत आपकी जो इकाइयाँ हैं या 35 इकाइयाँ हैं, वह सीधे अंतरिक्ष में चली जाती हैं। यानी आपकी अगर ये 35 इकाइयाँ हैं, ये सीधे कहाँ चली जाती हैं? अंतरिक्ष में चली जाती हैं। अब इन 35 इकाइयों में से जो आपकी 27 इकाइयाँ हैं, वह बादलों के माध्यम से परिवर्तित कर दी जाती हैं। दो प्रतिशत इकाइयाँ, दो इकाइयाँ जो हैं वह पृथ्वी की सतह पर जो हिमाच्छादित भाग है, यानी कि पर्वतों के ऊपर जो बर्फ़ जमी हुई है या ध्रुवों पर बर्फ़ जमी हुई है, उससे परिवर्तित होकर वह अंतरिक्ष में चली जाती हैं। इसके अलावा जो छः प्रतिशत भाग है आपका, छः इकाइयाँ जो हैं वह वायु अंतरिक्ष में विकृत कर दी जाती हैं, यानी यहाँ से वापस कर दी जाती हैं। तो अब आपकी सौ में से पैंतीस इकाइयाँ माइनस हो जाएँगी, तो यहाँ पर बचेंगी आपकी पैंसठ इकाइयाँ, सिक्सटी फाइव इकाइयाँ बचती हैं आपकी। अब सिक्सटी फाइव इकाइयों में से आपकी जो सिक्सटी फाइव आपकी इकाइयाँ बची हैं, उनमें से अब उनका क्या होता है वो हम देख लेते हैं आगे। आपकी इन, अब इस मॉडल को आप तक यहाँ तक समझ चुके हैं आप, इसे हम बैक करके थोड़ा देख लेते हैं। और अभी आपकी पैंसठ इकाइयाँ बची हैं, ठीक है। अब जो आपकी ये सिक्सटी फाइव इकाइयाँ हैं, इन सिक्सटी फाइव में से इसे हम दो भागों में बांट सकते हैं, जिसमें से चौदह इकाइयाँ, सॉरी सॉरी एक बार और देख लेते हैं। ये जो आपकी पैंसठ इकाइयाँ हैं, इनके दो भाग हो जाते हैं, चौदह इकाई और इक्यावन इकाई। यानी चौदह इकाइयाँ जो हैं ये आपकी फोर्टीन हैं, ये एटमॉस्फेयर द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती हैं, यानी अवशोषित कर ली जाती हैं। और जो इक्यावन इकाइयाँ आपकी बचती हैं, ये आपकी पृथ्वी की सतह पर पहुँचती हैं, ठीक है। इक्यावन बची हैं अब आपकी। अब इन इक्यावन इकाइयों का क्या होता है इसे हम आगे देखते हैं। इसे हम देखते हैं पृथ्वी की सतह पर अब कितनी इकाइयाँ आ गई हैं आपके पास, इक्यावन इकाई आ गई, यानी फिफ्टी वन अब पृथ्वी के पास है। अब इन इक्यावन इकाइयों में से, इन इक्यावन इकाइयों में से जो सत्रह इकाइयाँ हैं आपकी, जो सत्रह इकाइयाँ हैं ये पृथ्वी के द्वारा अंतरिक्ष में वापस कर दी जाती हैं। पृथ्वी के द्वारा अंतरिक्ष में वापस विकिरित कर दी जाती हैं। तो अब अगर इक्यावन में से सत्रह माइनस हो जाएँगे, इक्यावन माइनस सत्रह बराबर थर्टी फोर। अब आपके पास कितनी इकाइयाँ बची हैं? थर्टी फोर इकाइयाँ बची हैं। अब इन थर्टी फोर इकाइयों का क्या होता है उसे हम देख लेते हैं। इसे इरेज कर देते हैं। अब हमारे पास थर्टी फोर इकाइयाँ बची हैं। ये मान लीजिए अब आपकी हैं थर्टी फोर। अब थर्टी फोर में से अब इनका क्या होता है, तो इसमें से जो छः इकाइयाँ हैं वह विकिरण द्वारा, छः इकाई विकिरण द्वारा यानी रेडिएशन आर द्वारा, नौ इकाइयाँ आपकी संवहन द्वारा यानी कन्वेक्शन द्वारा, और उन्नीस इकाइयाँ आपकी संघनन की गुप्त ऊष्मा के रूप में वायुमंडल को प्राप्त होती हैं। छः इकाई रेडिएशन यानी विकिरण द्वारा, नौ इकाई आपकी कन्वेक्शन द्वारा और उन्नीस इकाइयाँ आपकी संघनन की गुप्त ऊष्मा द्वारा वायुमंडल को प्राप्त होती हैं। इनको अगर आप ऐड करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, चौंतीस इकाई हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम आगे देखते हैं। अब आपके पास पहले वायुमंडल के पास कितनी इकाइयाँ थीं जो उसने अवशोषित की थी, वो थी आपकी चौदह इकाई। अब चौंतीस में से आपकी जो कितनी इकाइयाँ ऐसी थी जो पृथ्वी के पास प्राप्त हुई थी, तो छः इकाइयाँ विकिरण द्वारा अंतरिक्ष में चली गईं, सॉरी हाँ विकिरण द्वारा अंतरिक्ष में चली गईं। इसके बाद आपकी जो नौ इकाइयाँ थीं वो संवहन के द्वारा और उन्नीस इकाइयाँ आपकी संघनन की गुप्त ऊष्मा के रूप में वायुमंडल को प्राप्त हुई। तो चौंतीस और चौदह आपकी कितनी हो गई टोटल, ये अड़तालीस इकाइयाँ हो गई। ये अड़तालीस इकाइयाँ आपकी एटमॉस्फेयर में पहुँच गईं। इसके बाद वायुमंडल इन अड़तालीस इकाई, अड़तालीस इकाई प्लस सत्रह इकाई जो पृथ्वी के द्वारा अंतरिक्ष में भेजी गई थी, वह टोटल कितनी हो गई आपकी, दोनों मिलाकर के पैंसठ इकाइयाँ हो गई। अर्थात अब अगर आप ध्यान से समझें तो वायुमंडल पर कितनी इकाइयाँ आई थी, सौ इकाई आई थी, ठीक है, यानी कि जो वायुमंडल की ऊपरी सीमा थी उसमें सौ इकाइयाँ थी। जब वे वायुमंडल में आई तो उसमें से पैंतीस इकाइयाँ आपकी डायरेक्ट अंतरिक्ष में वापस कर दी गईं, पैंतीस वापस कर दी गई तो अब आपकी पैंसठ इकाइयाँ बची। पैंसठ इकाइयों में से चौदह इकाइयाँ एटमॉस्फेयर यानी वायुमंडल ने ऑब्जर्व कर ली, बची कितनी, इक्यावन इकाई बची। इक्यावन पृथ्वी की सतह पर आई, पृथ्वी की सतह पर जो इक्यावन आई उसमें से सत्रह डायरेक्ट अंतरिक्ष में चली गई, ठीक है। इसके बाद बची चौंतीस, इसके बाद बची चौंतीस इकाइयाँ आपकी। इसके बाद आपकी बचती हैं चौंतीस इकाइयाँ। चौंतीस इकाइयाँ आपकी, चौंतीस इकाइयाँ, चौंतीस इकाइयों में से जो छः इकाई थी वो कहाँ चली गई? वे विकिरण के द्वारा, और नौ इकाइयाँ आपकी संवहन के द्वारा, और उन्नीस इकाइयाँ आपकी संवहन की गुप्त, संघनन की गुप्त ऊष्मा के रूप में वायुमंडल को प्राप्त हो गई। तो वायुमंडल के पास कितना हो गया? चौदह उसने अब्जॉर्ब किया था और चौंतीस ये हो गई, तो टोटल अड़तालीस हो गई। और पृथ्वी ने सत्रह इकाइयाँ अंतरिक्ष में भेजी थी, तो अड़तालीस प्लस सत्रह आपका टोटल मिला करके हो गया पैंसठ। अर्थात जितनी विकिरण सूर्य से आई थी उतनी ही विकिरण वापस चली गई, यह अर्थात शून्य हो गया। इसी को हम कहते हैं ऊष्मा बजट। ठीक है, समझ में आ गया होगा मित्रों। अब हम किताब में जो लिखा है उन पॉइंटों को देख लेते हैं थोड़ा कि क्या-क्या कहा है उसने। ये हमने देखा था, अब हम यहाँ से देखते हैं। त्रिवार्ता महोदय के अनुसार पृथ्वी के वायुमंडल की बाहरी सीमा पर पहुँचने वाले सकल सौर विकिरण को सौ प्रतिशत के रूप में लिया जाता है। ठीक है, अप्रवेशी लघु तरंग सौरविक विकिरण तथा पृथ्वी एवं वायुमंडल का ऊष्मा बजट। अब आप देख रहे हैं कि पृथ्वी अपनी ऊर्जा का पृथ्वी अपनी ऊर्जा का अधिकांश भाग सूर्य से लघु तरंग सौर विकिरण के माध्यम से प्राप्त करती है। पृथ्वी से सूर्य से उत्सर्जित समस्त ऊर्जा का एक बटे दो अरबवां भाग प्राप्त करती है। यानी पृथ्वी को कितना प्राप्त होता है? पृथ्वी को प्राप्त होता है एक बटे दो अरबवां भाग प्राप्त होता है। इसकी चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं। अब आपका जो एक बटे दो अरबवां भाग है, इस ऊर्जा, इस ऊष्मा ऊर्जा को सौ प्रतिशत मान लिया जाता है। ठीक है, आपको पता है कि सौ प्रतिशत उस सौरिक ऊर्जा को प्रदर्शित करता है जो पृथ्वी के वायुमंडल की बाहरी सीमा पर पहुँचती है। यही हमने अभी मॉडल में देखा था। इसमें से सौ में से पैंतीस प्रतिशत भाग धूल कणों द्वारा प्रकीर्णित कर दिया जाता है। ये हमने देखा है अभी कि पैंतीस भाग धूल कणों द्वारा प्रकीर्णित करके अंतरिक्ष में भेज दिया जाता है। सॉरी, पैंतीस प्रतिशत भाग में से धूल कणों द्वारा प्रकीर्णित कितना हो रहा है? छः प्रतिशत। ठीक है, बादलों द्वारा कितना हो रहा है? सत्ताईस प्रतिशत। और धरातलीय सतह से प्रत्यावर्तन यानी कि धरातल पर जो आपके आच्छादित भाग है वहाँ से रिफ्लेक्शन कितना हो रहा है? दो, यानी सत्ताईस, दो, उनतीस और छः, पैंतीस इकाइयाँ अंतरिक्ष में डायरेक्ट डायरेक्ट चली जाती हैं। ठीक है, अब आपका कितना बचता है? पैंसठ प्रतिशत भाग बचता है। पैंसठ प्रतिशत भाग में से आपका चौ चौदह प्रतिशत भाग अवशोषित कर लिया जाता है वायुमंडल द्वारा। तो अब कितना बचा? इक्यावन प्रतिशत भाग आपका पृथ्वी के धरातलीय सतह पर पहुँचता है। ठीक है, अब आपका इक्यावन प्रतिशत ऊर्जा के अंतर्गत, यहाँ देख सकते हैं आप, इक्यावन प्रतिशत ऊर्जा के अंतर्गत चौंतीस प्रतिशत ऊर्जा प्रत्यक्ष सौर विकिरण के रूप में तथा सत्रह प्रतिशत ऊर्जा विस्तृत दिवा प्रकाश के रूप में प्राप्त होती है। तो सत्रह अंतरिक्ष में चली गई, चौंतीस आपकी जो इकाइयाँ हैं ये किसको प्राप्त हो गई, वायुमंडल को प्राप्त हो गई। और वायुमंडल ने चौदह, पैंसठ में से चौदह इकाइयाँ पहले ऑब्जर्व कर रखी थी, तो अब चौंतीस और चौदह आपका कितना हो गया, अड़तालीस इकाइयाँ हो गई, ठीक है। और इसके बाद पृथ्वी ने इक्यावन में से सत्रह इकाइयाँ अंतरिक्ष में भेजी थी, तो अड़तालीस और आपका सत्रह कितना हो गया, पैंसठ इकाई, यानी पृथ्वी को जितना प्राप्त हुआ उसने सब वापस कर दिया, ठीक है। यही आपका होता है ऊष्मा बजट, ठीक है। इसे और आगे देख लेते हैं। बाहिर्गामी दीर्घ तरंग पार्थिव विकिरण तथा ऊष्मा संतुलन, ये आपकी पृथ्वी के द्वारा होता है। सूर्य से ऊष्मा ऊर्जा प्राप्त करने के बाद पृथ्वी भी अपनी सतह से दीर्घ तरंग के माध्यम से वायुमंडल में ऊर्जा का विकिरण करती है, ये हमने देखा है। पृथ्वी से होने वाले विकिरण को हम प्रभावी विकिरण भी कहते हैं, यानी कि पृथ्वी से जो आपका विकिरण हो रहा है उसे हम क्या कहते हैं और क्या नाम देते हैं, प्रभावी विकिरण नाम देते हैं, यानी इफेक्टिव रेडिएशन भी कहते हैं। आगे देखते हैं हम, पृथ्वी द्वारा सूर्य से प्राप्त इक्यावन प्रतिशत ऊर्जा में से तेईस प्रतिशत ऊर्जा का धरातलीय सतह से दीर्घ तरंगों द्वारा वायु द्वारा वायुमंडल में विकिरण द्वारा क्षय हो जाता है। जो इक्यावन प्रतिशत भाग प्राप्त हुआ है पृथ्वी का, वो तेईस प्रतिशत भाग तो वह जो पृथ्वी की धरातलीय सतह है उसका दीर्घ तरंगों द्वारा वायुमंडल में विकिरण हो जाता है, ठीक है। इसके बाद तेईस परसेंट, इस तेईस परसेंट में से जो छः प्रतिशत ऊर्जा का है वायुमंडल द्वारा अवशोषण कर लिया जाता है, तथा जो सत्रह इकाइयाँ बचती हैं आपकी प्रतिशत ऊर्जा सीधे शून्य में चली जाती है, ठीक है। पार्थिव ऊर्जा का नौ प्रतिशत भाग संवहन एवं विक्षोभ में खर्च हो जाता है, उन्नीस प्रतिशत ऊर्जा वाष्पीकरण में खर्च हो जाती है, ठीक है। इसके बाद यह ऊर्जा संघनन के बाद संघनन की गुप्त ऊष्मा के रूप में वायुमंडल को प्राप्त हो जाती है। इस तरह वायुमंडल द्वारा सूर्य से चौदह प्रतिशत तथा पृथ्वी से चौंतीस प्रतिशत प्राप्त कुल ऊर्जा यानी अड़तालीस प्रतिशत होती है, जो विभिन्न रूपों में विकिरण द्वारा शून्य में चली जाती है। यहाँ एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जो शब्द बार-बार आपको मिल रहे हैं, यहाँ हम इसे देख सकते हैं। पहला शब्द है आपका संवहन।
संवहन यानी कन्वेक्शन। संवहन को हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं कन्वेक्शन, ठीक है। एक शब्द है आपका विकिरण, जिसे हम कहते हैं रेडिएशन। एक शब्द है आपका चालन, जिसे हम कहते हैं कंडक्शन, सी ओ एन यानी कंडक्शन कहते हैं, ठीक है। तो आपका संवहन क्या होता है, रेडिएशन क्या होता है, कंडक्शन क्या होता है, इसे आप समझ लीजिए। ये ऊष्मा स्थानांतरण की तीन विधियाँ हैं, यानी हीट एक जगह से दूसरी जगह पर कैसे जाएगी, इसकी तीन विधियाँ हैं, ठीक है। यानी हीट ट्रांसफ़र कितनी विधियाँ हैं, मेथड है तीन। कन्वेक्शन में क्या होता है, मान लीजिए कि ये एक कण है, ये कण है, ये कण है, ये कण है, तो इसमें क्या होता है, पदार्थों का स्थानांतरण होता है, यानी कणों का ट्रांसफर एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं। अब मान लीजिए कि ये कण यहाँ पे आ गया, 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 तो जो ऊष्मा इन कणों में उपस्थित थी वो अब कहाँ आ गई, यहाँ पे आ गई। यानी पदार्थों के स्थानांतरण से जब ऊष्मा का स्थानांतरण एक जगह से दूसरी जगह होता है तो उसे हम कहते हैं कन्वेक्शन या संवहन कहते हैं, ठीक है। दूसरा है आपका आर यानी रेडिएशन। रेडिएशन में ना तो पदार्थों का स्थानांतरण होता है, ना पदार्थ एक दूसरे से जुड़े होते हैं, जबकि पदार्थ से तरंगों के रूप में ऊष्मा निकलती है। पर एक पदार्थ से जो ऊष्मा है वह तरंगों के रूप में निकलती है, इसे हम कहते हैं विकिरण, यानी इसमें किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। ये आपका होता है रेडिएशन एवं विकिरण। तीसरा है आपका कंडक्शन यानी सीओ, यानी जिसे हम चालन कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, मान लीजिए कि आपका एक पदार्थ ये है, दूसरा पदार्थ ये है, तीसरा पदार्थ आपका ये है, चौथा आपका पदार्थ ये है। तो इसमें क्या होता है कि इसमें पदार्थों का स्थानांतरण नहीं होता है, लेकिन एक पदार्थ दूसरे से जुड़ा हुआ होता है, दूसरे से तीसरा जुड़ा हुआ होता है, तीसरे से चौथा जुड़ा हुआ होता है, तो इनके जुड़ाव से एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में हीट का ट्रांसफ़र होता है, हीट का ट्रांसफ़र होता है। यानी कि एक पदार्थ जिसके पास अधिक ऊर्जा है वह उस पदार्थ की ओर ऊष्मा को ट्रांसफ़र कर देगा जिसके पास कम ऊर्जा होगी। इसे हम प्लस माइनस के रूप में देख सकते हैं। ये मान लीजिए एक पदार्थ है, इसके पास बहुत ऊर्जा है जो प्लस है, एक पदार्थ है जो कम ऊर्जा है जो माइनस है। तो इस पदार्थ से एक जुड़े हुए भी पदार्थ हैं ये दोनों, तो इस पदार्थ से इस पदार्थ में ऊर्जा ऊष्मा ट्रांसफ़र हो जाएगी। ये होती हैं आपकी ऊष्मा स्थानांतरण की तीन विधियाँ, संवहन यानी जिसे कहते हैं कन्वेक्शन, रेडिएशन जिसे हम कहते हैं विकिरण, और कंडक्शन यानी जिसे हम कहते हैं चालन। ये आपको समझ में आ गया होगा मित्रों।
अब हम आगे देखते हैं। हम अभी ऊष्मा बजट पे चर्चा कर रहे थे। अब देखिए, इस मॉडल में लेखक ने समझाने की कोशिश की है कि क्या-क्या होता है। इसमें आप देख सकते हैं प्रवेशी लघु तरंग विकिरण, जिसमें से वायुमंडल की ऊपरी सीमा पर पहुँचने वाली सकल ऊर्जा कितनी होती है, सौ इकाई होती है। ठीक है, इसके बाद ये कह रहा है कि बादलों से रिफ्लेक्शन कितना होता है, सत्ताईस इकाई का हो जाता है। धरातल से कितना होता है, धरातल मतलब जो पृथ्वी पर हिमाच्छादित भाग है उससे कितना होता है, दो हो जाता है। और धूल कण एवं जल कणों द्वारा प्रकीर्णन सौर विकिरण की शेष सुलभ मात्रा कितनी होती है, छः। अब यानी ये टोटल कितना हो गया आपका, पैंतीस हो गया। ठीक है मित्रों, पैंतीस के बाद हमने आपको बताया कि जो पैंसठ बचता है, पैंसठ में से माइनस हो जाते हैं चौदह इकाई। पैंसठ में से पैंसठ में से पैंसठ में से आपके फोर्टीन माइनस हो जाते हैं। क्यों? कि फोर्टीन एटमॉस्फेयर द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। तो अब कितना बचा, इक्यावन। इक्यावन प्रतिशत भाग धरातल पर पहुँचता है। ये हमने अभी बात की। इस इक्यावन में से अगर हम सत्रह माइनस कर देंगे, सत्रह जो सीधे पृथ्वी द्वारा अंतरिक्ष को वापस कर दिया जाता है, तो अब बचा कितना, चौंतीस इकाई बचा। ठीक है, चौंतीस इकाई बचा। अब चौंतीस इकाई में से हमने आपको बताया कि इस चौंतीस इकाई में से चौंतीस इकाई में से जो छः इकाइयाँ हैं, जो छः इकाइयाँ हैं वे विकिरण द्वारा यानी रेडिएशन द्वारा, नौ इकाइयाँ आपकी कन्वेक्शन यानी संवहन द्वारा, और आपकी जो नौ छः आपका कितना हुआ, पंद्रह हुआ। इसके बाद जो उन्नीस इकाइयाँ हैं आपकी, वे संघनन की गुप्त ऊष्मा के रूप में आपके वायुमंडल यानी एटमॉस्फेयर को प्राप्त हो जाती हैं। तो चौंतीस आपका ये हो गया, और इसके बाद चौंतीस के बाद आपका जो चौदह वायुमंडल ने पहले ले रखी थी, तो टोटल कितनी हो गई, अड़तालीस। अब अड़तालीस ये एटमॉस्फेयर को मिल गई और सत्रह आपकी पृथ्वी के द्वारा अंतरिक्ष में वापस की कर दी गई थी, तो टोटल कितनी हो गई, पैंसठ। यानी जो पैंसठ वायुमंडल में आई थी और पृथ्वी की सतह पर आई थी, वह पुनः आपकी पृथ्वी अंतरिक्ष में वापस कर दी जाती हैं। तो ये होता है आपका ऊष्मा बजट।
आशा है मित्रों आपको यह लेक्चर समझ में आया होगा। ये डायग्राम और दिखाया गया है, इसे भी आप अच्छे से समझ सकते हैं। वही बातें जो हमने अभी तक बताई हैं वही सारी इसमें बताई गई हैं। जब भी आपके क्वेश्चन में आता है तो आपको ये वाला मॉडल बनाना होगा, ठीक है। तो इसे आप एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद हम मिलते हैं आपसे क्लाइमेटोलॉजी के अगले चैप्टर में। ये आपके सूर्यताप वाला चैप्टर था जो आपका समाप्त होता है। अब हम मिलते हैं आपसे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये आपको लेक्चर अच्छा लगा है, ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप खुश रहिए, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, सीखते रहिए मित्रों। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद मित्रों।